हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 19 जून 2019 और यह हमारी एक सौ उनासीवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपोर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसे लोकसभा अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ओम बिरला। हाल ही में ओम बिरला को लोकसभा अध्यक्ष चुना गया है सत्रहवीं लोकसभा में। दोस्तों इससे पहले हाल ही में वीरेंद्र खटीक को प्रोटेम स्पीकर के रूप में चुना गया था। दोस्तों आपको ओम बिरला के बारे में बता दें, ये राजस्थान के कोटा से बीजेपी के सांसद हैं और ये हाल ही में सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष होंगे। तो आपको इतना ओम बिरला के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस प्रदेश ने ट्रैकर्स को जीपीएस डिवाइस जरूरी किया है? तो इसका सही ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने ट्रैकर्स के लिए जीपीएस डिवाइस जरूरी किया है। दोस्तों इस जीपीएस की मदद से विपरीत स्थिति में निपटने की सहायता मिलेगी। दोस्तों यह निर्णय मानसून की तैयारी की समीक्षा की बैठक में लिया गया है। आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश में प्राकृतिक आपदा की संभावना काफी अधिक होती है, इसलिए राज्य में मौसम संबंधी सूचना का प्रसारण और अर्ली वार्निंग सिस्टम की स्थापना किया जाना आवश्यक है। तो इसलिए इस जीपीएस डिवाइस को जरूरी किया गया है हिमाचल प्रदेश में। दोस्तों आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में बता दें, इस यह पूर्णतः राज्य 25 जनवरी 1971 में बना था और यह भारत का 18वां राज्य बना था। दोस्तों आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में मैप में बता दें, मैप में ये जगह है हिमाचल प्रदेश को दर्शाती है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जनवरी 1971 में की गई थी। गवर्नर है आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। तो दोस्तों इतना आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कहां मंगला देवी मेला लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों भिंड। हाल ही में भिंड जिले के लहार में यह मंगला देवी का मेला लगाया गया है। दोस्तों, इस अवसर पर यहाँ पर एक कवि सम्मेलन का भी आयोजन किया गया है, जिसमें प्रख्यात कवि कुमार विश्वास ने हिस्सा लिया है। दोस्तों, अब बात आई है भिंड जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भिंड के बारे में बता दें। दोस्तों, संत विधावक की कर्म स्थल है भिंड। भिंड में प्रदेश की सर्वाधिक छोटी तहसील रोन है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त प्रदेश में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन भिंड जिले से ही किया जाता है। चंबल, सिंध, क्वारी, पाहुज प्रमुख नदियां हैं भिंड जिले में। अटेर का किला राजा बदन सिंह द्वारा बनवाया गया था। दोस्तों, खूनी दरवाजा, बदन सिंह का महल, हाथीपुर, राजा का बंगला, रानी का बंगला और बारह खंबा महल प्रसिद्ध स्थान है भिंड जिले में। वनखंडेश्वर मंदिर पृथ्वीराज चौहान द्वारा 1175 में बनवाया गया था। जमदरा का माता रेणुका मंदिर, नरदेव मंदिर, गोहद का किला, ये सभी भी भिंड जिले में ही स्थित हैं। तो दोस्तों, इतना आपको भिंड के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कितने लोगों को मातृश्री अवार्ड प्रदान किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों 29 लोगों को। हाल ही में 29 लोगों को मातृश्री मीडिया अवार्ड प्रदान किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें 29 पत्रकारों को हाल ही में नई दिल्ली में यह अवार्ड दिया गया है। यह अवार्ड का 44वां संस्करण था। इस बार पत्रकारों के अलावा एक सामाजिक कार्यकर्ता को भी भारत माता शील्ड प्रदान किया गया है। दोस्तों, कुछ नाम आपको बता दें, दुर्गा प्रसाद मिश्रा को पीटीआई फोटो पत्रकार, अग्रज प्रताप सिंह को यूएनआई, जितेंद्र कुमार को यूनी वार्ता, नमिता को पीटीआई भाषा, पूनम गौर को नव भारत टाइम्स के लिए यह अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं मातृश्री मीडिया अवार्ड की। इसके बारे में आपको बता दें तो दोस्तों, यह अवार्ड पत्रकारिता से संबंधित क्षेत्र में बेहतरीन कार्य करने वालों को प्रदान किया जाता है। इसकी स्थापना देश में आपातकाल के दौरान लागू की गई थी और यह वार्षिक पुरस्कार है। आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें दोस्तों, यह पुरस्कार पाने वाले पहले विजेता हैं लाला जगत नारायण। तो इतना आपको इस अवार्ड के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में माधवराव सप्रे की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है एक सौ अड़तालीसवीं, वन फोर्टी एटवीं जयंती हाल ही में माधवराव सप्रे की मनाई गई है। दोस्तों, आपको माधवराव सप्रे के बारे में बता दें, ये एक साहित्यकार थे। दोस्तों, प्रदेश में जो पत्रकारिता के जनक इन्हें ही कहा जाता है। आपको कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, दोस्तों, इनका जन्म Madhya Pradesh के दमोह जिले में हुआ था। माखनलाल चतुर्वेदी के साहित्यिक गुरु कहे जाते हैं माधवराव सप्रे। दोस्तों, आपको बता दें, भोपाल में माधवराव संग्रहालय की स्थापना भी इन्हीं के नाम पर की गई है और इनका हाल ही में 148वीं जयंती मनाई गई है। तो दोस्तों, ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम की दृष्टि से। क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Indian wheelchair cricket premier league की शुरुआत कब हुई है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है 19 जून। हाल ही में 19 जून को Indian wheelchair cricket premier league की शुरुआत की गई है। दोस्तों, यह टूर्नामेंट 23 जून तक चलेगा। इसमें 8 टीमें हिस्सा लेंगी। यह आईपीएल की तर्ज पर टूर्नामेंट शुरू किया गया है। दोस्तों, हर मैच 15 ओवर का होगा इस क्रिकेट लीग में और फाइनल में टीमें 2020 ओवर मैच में एक दूसरे से मुकाबला करेंगी। और ये शुरुआत हाल ही में नई दिल्ली में की गई है इस क्रिकेट प्रीमियर लीग की। तो इतना आपको जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के किस खिलाड़ी ने लगाए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों इयान मॉर्गन। हाल ही में इयान मॉर्गन ने एक पारी में सबसे अधिक 17 छक्के लगाए हैं, जो एक रिकॉर्ड है। दोस्तों, इससे पहले यह रिकॉर्ड हमारे भारत के खिलाड़ी रोहित शर्मा के नाम था। इन्होंने एक पारी में 16 छक्के लगाए थे 2013 में, लेकिन अब हाल ही में अफगानिस्तान से खेलते हुए इयान मॉर्गन ने 17 छक्के लगाए हैं। दोस्तों, ऐसा करने वाले ये दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। तो इतना आपको इयान मॉर्गन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है रवि एन मिश्रा। हाल ही में रवि एन मिश्रा को भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। दोस्तों, आपको बता दें ये रोजमेरी सेटेस्टेन की जगह लेंगे। दोस्तों, आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, भारतीय रिजर्व बैंक में यानी आरबीआई में 12 कार्यकारी निदेशक होते हैं और उनमें से रवि एन मिश्रा एक कार्यकारी निदेशक बनाए गए हैं। दोस्तों, अब आपको आरबीआई के बारे में बता दें, आरबीआई का फुल फॉर्म भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और आरबीआई की गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। तो दोस्तों, इतना आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों उमा भारती। उमा भारती प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। दोस्तों आपको बता दें 2003 से 2004 के बीच उमा भारती madhya pradesh की पहली महिला मुख्यमंत्री रही हैं। दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, उनके बारे में भी बता दें। हिना कावरे यह madhya pradesh की पहली विधानसभा उपाध्यक्ष हैं जो 2019 में बनी है। सरला ग्रेवाल आपको इनके बारे में बता दें, यह madhya pradesh की पहली महिला राज्यपाल है। तो आपको इन तीनों के बारे में इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काकनाथ के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों सांची। सांची शहर को madhya pradesh में काकनाथ के नाम से प्राचीन काल में जाना जाता था। दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, उनके बारे में भी बता दें। तो दोस्तों जबलपुर को त्रिपुरी के नाम से जाना जाता था, बुरहानपुर को खानदेश के नाम से जाना जाता है और खजुराहो को खजूर बाग के नाम से प्राचीन काल में जाना जाता था। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आपको इस इन चारों के बारे में इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जबलपुर शहर को madhya pradesh में क्या कहा जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh की संस्कार राजधानी। madhya pradesh की संस्कार राजधानी के नाम से जबलपुर शहर को जाना जाता है। दोस्तों आपको स्क्रीन पर जो नाम दिख रहे हैं उनके बारे में भी बता दें तो madhya pradesh की सांस्कृतिक राजधानी के नाम से उज्जैन को जाना जाता है। madhya pradesh की खेल राजधानी के नाम से इंदौर जिले को जाना जाता है और madhya pradesh की ऊर्जा राजधानी के नाम से सिंगरौली को जाना जाता है। दोस्तों अब बात आई है जबलपुर जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जबलपुर जिले के बारे में बता दें। त्रिपुरी महाकौशल क्षेत्र के नाम से भी जबलपुर को जाना जाता है। दोस्तों madhya pradesh का दूसरा सर्वाधिक बड़ा जिला है जबलपुर। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह है 1923 यानी 1923 में जबलपुर से शुरू किया गया था। रानी दुर्गावती, पंडित जवाहरलाल नेहरू कृषि और महर्षि यौगिक वैदिक विश्वविद्यालय जबलपुर में ही स्थित हैं। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात, ये सभी जबलपुर शहर के पर्यटन स्थल हैं। दोस्तों भारत का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र जबलपुर में ही बनाया गया है।
दोस्तों, national institute of design Bharat में सर्वाधिक फेल्सपार का उत्पादन जबलपुर जिले से ही किया जाता है। दोस्तों, रानी अवंतीबाई जल विद्युत परियोजना जो बरगी नदी पर बनाई जा रही है, यह जबलपुर जिले में ही स्थित है। Madhya Pradesh का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज 1947 में madhya Pradesh के जबलपुर में ही खोला गया था। Madhya Pradesh table tennis association और जबलपुर वन अनुसंधान केंद्र madhya Pradesh रेलवे जोन उन्नीस में जबलपुर को बनाया गया था। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर के बारे में जरूर याद रखना है। इनमें से एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा madhya Pradesh में सबसे ज्यादा महिला साक्षर वाला जिला है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल madhya Pradesh का ऐसा शहर है या जिला है जो महिला साक्षर में सबसे ज्यादा है। दोस्तों, अगर वहीं बात करें अलीराजपुर की, तो न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाला जिला है अलीराजपुर। न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला भी अलीराजपुर ही है। और दोस्तों, न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला भी अलीराजपुर ही है, यानी साक्षरता में सबसे पीछे है अलीराजपुर जिला। दोस्तों, अगर बात करें जबलपुर की, तो आपको बता दें सर्वाधिक साक्षर प्रतिशत वाला जिला है जबलपुर और सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला भी जबलपुर ही है। तो दो क्वेश्चन यहां से बन गए। दोस्तों, वहीं बात करें अगर बालाघाट की, तो सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला है बालाघाट। यहाँ पर 1000 पुरुषों पर 1021 महिलाएं हैं। तो ये 6-7 क्वेश्चन यहां से बनते हैं, आपको इन सब के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, madhya Pradesh में सबसे सघन सड़कों का जाल किस जिले में है? तो इसका सही ऑप्शन था सतना जिले में। सतना जिले में सबसे सघन मार्ग है सड़कों के लिए। दोस्तों, क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करें अगर, तो आज का क्वेश्चन है, madhya Pradesh का पहला पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, आपको कुछ एक इम्पोर्टेंट बातें बता दें। कुछ लोगों के कमेंट आते हैं कि आप वीडियो में एमपी का मिक्स और इंटरनेशनल नेशनल क्यों मिक्स करते हो। तो दोस्तों, आपको बता दें, आप एमपी का कोई भी एग्जाम उठा के देख लीजिए, हर एग्जाम में नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर और जीके भी पूछा जाता है madhya Pradesh के एग्जाम में। तो इसलिए ये वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं उनके साथ लेकर आता हूं, तो आप ये वीडियो बहुत गौर से देखें। तो आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।